हाई फ्रेंड्स मीटिंग यू आपर लॉंग टाइम तो आज का वीडियो है अबाउट क्रूज कंट्रोल ले मैं टर्म्स में समझाना चाहूंगा पहले तो कि क्रूज कंट्रोल होता क्या है तो क्रूज में बैसिकली हम एक फिक्स स्पीड पे गाड़ी को सेट करेते हैं और दबाने के जोद नहीं होती है अपने सपीड जतने के छोरेगी चतने करेंगे उस पर भी चलती रहे घूस टो आ जो एकसे लेभ्ला पर राइट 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 लेक ज वह फ्री हो जाता है और आपको श्कोंम इसले ग्रशी कंट्रोल कर स्ध-قولक है करूज जालने पर राइड भी फ्री हो जाता है तो एक कफी द्राइव को मिलती है अभी मैं आपको स्कोड़ा को साग में क्रूज कंट्रोल करते हैं उसका डेमो को दोगा क्रूज कंट्रोल सेट करने के लिए आप देख सकते हैं यह लेप्ट ये लेफ्ट हैंड साइड में लीवर है लीवर के ऊपर एक यह बटन आप देख रहे हैं इस बटन को को ऑन करना होता है अभी यह आफ पोईशन में है जब आफ रहता है तो आप देखा तो आप यहाँ पे जो डिस्पले है वहाँ पे ऐसा आता है तो किलोमेटर और ट्रिप यह सब दिखता है लेकिन जैसे ही मैं उसको आउन करूंगा तो अभी मैं आउन कर रहा है तो आउन करने के बाद क्रूज कंट्रोल का एक डिस्पले स्टार्ट आता है किलोमेटर पर आवर तो इद मीन्स कि दाट यूर्स क्रूज कंट्रोल सिस्टम इस आउन नाओ अब किलोमेटर किलोमेटर बढ़ेगी स्पीद बढ़ेगी और रिज्जियू होगी और नीचे है सेट इन माइनस मतलि यहां कम होगी और इसी सेट भी होगी जैसे यह प्रूज कंट्रोल उन करें तो यहाँ पर ग्रीन लाइट का इंडिकेटर आ जाएगा तो आई भी हम आउन कर दिया कि गाड़ी 42 को स्पीर को टच करेगी और फिर कॉंस्टन्ट जाएगी तो इस समय मैं आभी कोई एक्सिलेटर नहीं दे रहा हूं गाड़ी अपने आप चल रही है इस पर ब्रेक लगाओंगा तो क्रोज निकल जाएगा तो वापस से क्रूज सेट करने के लिए मुझे यही बटन बटन वापस दबाना है प्लस वाला इस वरी एजी कोई बड़ी बात नहीं है एक बार जवाब कर लेंगे तो फिर आपको बहुत ही एजी लगेगा शुरू में तुला समझने में दिकत होती है बट अधरवाइज इस नोट रॉकेट साइंस आराम से कर सकते हैं यह तो क्रूज कंट्रोल हुआ क्रूज कंट्रोल हम काफी समय से देखते आ रहे हैं और जानते हैं बहुत लोग इसको भी करते हैं नौ मार्केट में या फिर नहीं कुछ नहीं गाडियों में नए फीचर भी आ रहे है विच इड्याप्टिव क्रूज कंट्रूल तो पॉह अपने अपने स्पीद को कंट्रोल करती है लेट से अगर सामने की गाड़ी को सिस्टी पे चल रही है और आपका आपका कुछ नहीं है कोई गाड़ी नहीं है तो आपके सिट किया हुए क्रूज के स्पिड पे यह आ जाएगे तो इसमें तो आपको ब्रिक लगाने की भी जुरूत नहीं है तो अपने आप चलते रहती है और अप्टिव गैडलेंस पे अब आजकल जो नए गाड़ियां गाड़ियां आ रही है वह सब अब सबसे पहला इसमें आप देखेंगे में है और एक्स्यू एक्स्यूवी 700 में भी है तो क्रूज कंट्रोल के ड्वांटेज हैं दो तीन एड्वांटेज हैं जो मुझे मैंने एक्स्पीरिंस की हैं वह यह ही पहला यह है कि एसी एक काफी कमफर्ट और एफटलेस ड्राइब मिल जाती है आपको जैसे आपको अब जब क्रूज कंट्रोल लगाते हैं तो आपको एक्सिलेट भी नहीं करना है तो इसलिए काफी एफटलेस और कंफर्ट ड्राइब हो जाती है और इसमें कॉंस्टेंट स्पीड पर चलती है अगर आप क्रूज कंट्रोल आपने 60 पर लगा दिया और चल रही है तो कि एक लंबे स्टेच तक एक ही स्पीड पर चलती है और अब कोई भी चलान या किसी तरह का फाइन वाइन देने की जोत नहीं पड़ेगी कि अधिश थ्री वरी इंपॉर्टेंट अधर अधर में फोरेजेश को प्रूज कंट्रोल इसके साथ साथ यह एक लिमितेशन भी हैं एक-दो फर इजांपल बेगिये से कुरूज कंट्रोल सीटी में तो पॉसिबल नहीं उपाता है मुझसे पॉसिबल नहीं बाता क्योंकि कि मेरे मुझे सीटी में ऐसा कोई स्टेश ही नहीं मिलता है जहां पर मैं 30 सेकेंड से भी ज़्यादा क्रूज गंटों लगा सको तो इमिडेटली 30 सेकेंड या 40 सेकेंड के बाद मुझे ब्रेक दबाना ही पड़ता है तो वह एफेक्टिव नहीं होता पड़ता है तो लिमिडेशन यही है कि इसको एक लंबा स्टेश चाहिए जनरली आपको हाइवे पर ही मिलेगा सीटी में मिलता नहीं है तो आपको काफी इसमें एलर्ट रहना पड़ता है क्योंकि जैसे गाड़ी आप खाली सिर्फ आप स्टेरिंग समाल रहे हैं और अपने आप गाड़ लगाना पड़ेगा जैसे प्रेक लाएंगे तो अफकोर्स उसका क्रूस कंट्रोल निकल लाएगा बट्या यह वेरी अलर्ट इन दाट केस अगर माल लिजिया कि आपने आद काफी लंबे श्ट्रच देगा को क्रूस कंट्रोल का ऑप्शन मिला या चांस मिला तो आपको का अपड़ेगा यही था आज का क्रूस कंट्रोल का वीडियो आपको अगर इस पे कोई क्वेस्टेंस है तो यही राइट मी अन दे इन दे कमेंट बॉक्स थैंक यू सो मच पर वाचिंग सी यू सी यू इन माइन नेक्स वीडियो तिल देन टेक केर बाई